नमस्कार दोस्तो आईए आज फिर एक ऐसी एसे विसे में अपन चर्चा करते हैं जो बर्तमान में बहुत ही आवश्यक और बहुत जरूरी है इस समय क्या है इस कोरोना महामारी का प्रपू फिर से लाक डाउन खुलने के वाद बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और जिनकी रोग प्रती रोधात्मक चंता कम है उनको इसका रहे ज़्यादा है अतह दोस्तों आज हम उसी रोग प्रती रोधात्मक चंता को बढ़ाने के कुछ उपाय बहुत जरूरी बताते हैं जो सुलभ भी हैं और सरल भी हैं उनमें से प्रक्रति द्वारा प्रदत कुछ दिव्य बनस्पतियां हैं जो हमें इस महामारी से लड़ ने की छंता प्रतान करने वाली हैं उनी में से एक है गिलोए। गिलोए की बेला होती है पान के पत्तों जैसे बेला होती डिलोए सुलभ लेकिन के अंदर जो छंता गुन होई हैं असीमित हैं उसके साथ कुछ और ही दिव्य बनस्पती मिलाकर एक कौात तयार होता है बैसे तो आप स्वयम अपने को प्राप्त करने के लिए आप अपने घर में लगा सकते हैं गिलो और उसी के साथ अस्वगंधा है कुछ इस प्रकार की दिव्य बनस्पतियां हैं जनको आप स्वयम राप्त करके और उनका कौात तयार करके उसका सेवन करके और लाव ले सकते हैं लेकिन यदि कुछ मित्र लोग कुछ बंदोजन यदि यह नहीं कर पाएं तो उनके लिए आज हमने एक ऐसा कौात स्वयम ने भी तैयार किया है और उसको हम आपको बताते हैं कि उसके सुवय साम लेने से वो रोग प्रति रोग रात्मक छमता कहसे वड़ती है यह आप लेकर देखें यह है इम्यूनो 18 कौात के नाम से महा सकती के द्वारा यह निर्वान किया गया है इसके लेने से आपको बहुत लाव होगा वर्तवान में जो समय चल रहा है आप इ यह हमारे द्वारा आप तक पहुंचा दी जाएगी तो दोस्तों यह बहुत जरूरी काम है इसलिए मैंने बताया इसमें कोई स्वार्थ नहीं है स्वार्थ इतना है कि हमारे मित्रवंदू हमारे समाज के लोग इस चीज का लाव लें और स्वस्त रहें धर में रहें और स् जरूरी लेना है तो आप इसको हम से प्राप्त कर सकते हैं तो दोस्तों आईए इसके बार एक बहुत ही आवश्यक टिफ्स प्रयोग माभगवती गुरु महाज की करपासे आपको बताते हैं वह इनी में से एक दिव्य बनोस दी है वह उसका नाम हट्ता जोड़ी बोलते है जैसा नाम है बैसा ही उसका सरूप है अत्ता जोड़ी मतलब दो हाथ जुड़े हुए इस प्रकार से वह प्राकरतिक रूप से एक बनस्पती घास है उसकी जड़ है वह प्राप्त होती है जो जानकार है वह उसको प्राप्त कर लेता है तो उस पर किया गया एक प्रयोग हम आपको बताते हैं, ये की बहुत ही लावकारी होगा, सभी के लिए, हक्ता जोड़ी जैसा नाम बैसा उसका सरूप है, जिसके यहां ये सिर्ध हक्ता जोड़ी रहती है, उसके सारे काम समय समय पर बनते जाते हैं, इसमें कई प्रकार के इस्वरी प्रदक्त गुण हैं, ये अपने को आना चाहिए, तो दोस्तों ये इसलिए बता दे रहे हैं, कि आप कहीं ठगे नहीं जाएं, उसकी आकरती हाथ, दो हाथ जोड़े हुए रहते हैं इसकार से, और जिसके पास ये सिर्ध हक्ता जोड़ी रहेगी, उसके सामने सभी हाथ जोड़कर खड़े रहते हैं, दुस्बन भी होगा, और आपके पास वह चीज है, तो वह आपको सर जुखाके ही सामने से निकल जाएगा, कुछ नहीं बूलेगा, ये उसका एक विशेस गुण हैं, और भी कई गुण हैं, प्रयोग हैं, लेकर उसके पहले हम आपको बता दें, इसको प्राप्त करने के लिए, वही विधान रहता है, जहां से प्राप्त आपको करना है, आप उसको सम्मान आमंतरत करिए, पीले, चावल डाल कर, और नक्षत्रों के अंसार, दिनों के अंसार, उसको आप प्राप्त करिए, और उसके बाद उसको लाकर, उसका पंचाम्रत से इसनान कराकर, दि की दुरगा सबसती में दिये हैं वह आपको उस हत्ता जोडी को सामने रखकर रेश्मी बस्त लाल बस्त पर रखकर सिंदूर चढ़ा कर सिंदूर में रखकर उसकी पूजन करना है और उसके वाद 108 नाम का पाठ भी सुनाना है बहुत चंडी का देवी का सरूप है हत्ता जोड कि उसको ये सब फल प्राप्त वह करवाने में सक्षम है धन की गमी वह भी दूर होती है बाद विवाद हो कोड का मामला हो रोगों से निजात पाने की बात हो ये सब वह हत्ता जोड़ी एक अकेली बरस्त पती है वह कर देती है देखिए ये उसका एक चित्र है वो आप लोगों को बता देते हैं यदि आपको ये प्राप्त ना हो तो आप फिर हम से संपर करें हम आप तक वह असली चीत पहुंचाने का प्रयास करेंगे दोस्तों आज के लिए इतना काफी है और माता गुरु महाराज की करपास से सब लोगों सुक सांती से जीवन व्य देते हैं हैपी बर्थ दे टू आल